स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel Tapasya teach में। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अगर आपका भी अकाउंट Airtel पेमेंट्स बैंक में है और आप PhonePe, Google Pay, third party application का यूज करते हैं और PhonePe में लगातार कुछ दिनों से इस प्रकार का एरर शो हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम से कैसे निजात पाएंगे 100%, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, संपूर्ण जानकारी मिलेगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि बैंकिंग से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको हमेशा ही मिलती रहे। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने airtel रिटेलर्स के पास चले जाना है, यानी कि जो Airtel पेमेंट्स बैंक चलाते हैं उनके पास जाना है और उनसे अपना प्रॉब्लम बताना है कि भैया मुझे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हो रहा है PhonePe में, जब मैं ट्रांजैक्शन करने जा रहा हूं तो कुछ इस प्रकार का प्रॉब्लम लगातार कुछ दिनों से आ रहा है। उसके बाद वो लोग क्या करेंगे, कैश विड्रॉल करेंगे। क्या करेंगे, आपके मोबाइल नंबर से कैश विड्रॉल करेंगे। क्या करना है, तो यहाँ पे कस्टमर का मोबाइल नंबर लगाना है, लगाने के बाद उसके नीचे अमाउंट को इंटर करना है। तो चलिए फटाफट हम क्या करते हैं, कस्टमर का मोबाइल नंबर को इंटर करते हैं, उसके नीचे अमाउंट डाल देते हैं। कम से कम दस रुपया डालना है और प्रोसीड करना है। प्रोसीड करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को टिक आउट करेंगे और इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे हमारे डिवाइस में देखेंगे ऑटोमेटिक लाइट जल जाएगा। यहाँ से हम क्या करेंगे, कस्टमर का फिंगर लगवा लेंगे, यानी कि जिसके साथ यह प्रॉब्लम है उसका फिंगर लगवाएंगे और फिंगर लगवा के दस रुपया आसानी से हम लोग निकाल लेंगे। जैसे दस रुपया आपके अकाउंट से आपके रिटेलर जो है Airtel पेमेंट्स बैंक चलाते हैं वो निकाल देंगे आपका फिंगर लगवाकर। समझिए आपका प्रॉब्लम आधा खत्म हो गया। अब आपको क्या करना है, कम से कम चार रोज तक अपने PhonePe को छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद आपका हंड्रेड परसेंट अपडेट हो जाएगा केवाईसी, यानी कि जैसे ही आप अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से क्या करेंगे, फिंगर लगवाकर और दस रुपया विड्रॉल कर लेंगे तो आपका केवाईसी हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। जब आपका केवाईसी हो जाएगा तो इस प्रकार के प्रॉब्लम से आप निजात पा लेंगे, यानी कि हंड्रेड परसेंट आप इस प्रॉब्लम से दूर हो जाएंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, PhonePe यूज करेंगे, आसानी से यूज कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। इस प्रकार का अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम है तो आप जल्द से जल्द फिंगर लगवाकर पैसा विड्रॉल कर लीजिएगा। उसके बाद आप Phonepe यूज नहीं कीजिए कम से कम चार रोज तक। उसके बाद ऑटोमेटिक आपका केवाईसी अपडेट हो जाएगा। उसके बाद इस प्रकार की प्रॉब्लम आपके साथ कभी नहीं आएगी। आप आसानी से कोई भी ट्रांजैक्शन करेंगे, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा। तो पहले आपको क्या करना है, फिंगर लगवाकर पैसा विड्रॉल करना है, तब जाके आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा।